Hi friends, welcome to Mybasickitchen. आज हम बना रहे हैं soya bhaji की सब्ज़ी। suva bhaji भी कहते हैं इसे, सोया साग भी कहते हैं। तो आइए बस इतने से सामान से हम बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बनाने वाले हैं। तो ये है हमारा हरा सोया साग, जिसे सुआ भी कहते हैं, सोया भी कहते हैं, इंग्लिश में डिल लीव्स भी कहते हैं। ये है हमारी मूंग की दाल, धुली हुई दाल, और कुछ मसाले हैं और अदरक और लहसुन, बस। तो सबसे पहले दोस्तों हम ये धुली हुई दाल को अच्छे से धो लेंगे पानी में। दो बार आप इसे धो लें अच्छे से। तो इस दाल को अच्छे से धोने के बाद ये देखिए मैंने इसे भीगने के लिए रख दिया है पानी में। तो अब चलते हैं, काटते हैं अपना ये हरा सोया साग। इसको आपने बारीक बारीक चॉप कर लेना है। तो दोस्तों अब हम बनाने चलते हैं सब्ज़ी। तो एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है और इसमें मैं सबसे पहले डालूँगी हमारा ज़ीरा। ये देखिए जीरा जब थोड़ा सा भुन जाए, आपको लगे कि हाँ चटक चुका है, उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये लहसुन और अदरक। मैंने लहसुन और अदरक को छोटा-छोटा बारीक-बारीक काट लिया है, आप चाहें तो घिस के भी डाल सकते हैं। एक मिनट तक आप इसको अच्छे से भून लें। उसके बाद मैं इसमें एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें कुछ सूखे मसाले डाल रही हूँ, जैसे कि हल्दी और हमारा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक। तो इन सब मसालों को भी आप थोड़ी देर भून लें। उसके बाद ये हमारी भीगी हुई मूंग की दाल है, ये मैंने आधा घंटे तक भिगो ली थी। तो देखिए इस तरीके से हम इसका पानी थोड़ा सा जला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे ये धुले हुए सोया साग की पत्तियाँ। इसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए दोस्तों इसमें पानी लगभग ना के बराबर है, ऐसे ही आपको रखना है। तो अब मैं इसे ढक के पकने के लिए रख दूंगी और तकरीबन पाँच से छः मिनट बाद ये सब्ज़ी पक के तैयार हो जाएगी। मेरी सब्ज़ी को पकने में तकरीबन सात से आठ मिनट लगे थे। तो देखिए एकदम तैयार है। दोस्तों इस सब्ज़ी में अगर आप पानी नहीं सुखाएंगे तो ये इतनी सूखी सब्ज़ी नहीं बन पाएगी। तो देखिए ये एकदम तैयार है। आप इसे roti के साथ, puri के साथ, paratha के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। नेक्स्ट आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ मुझे बताइए। Till then bye bye and enjoy.